क्या आप प्राजीन भारत के एक गुप्त ग्रंत के बारे में जानते हैं, जिसका प्रस्ताव अभी भी अग्यात है? लेकिन इसमें मन पर काबू पाने और अलौकिक शक्तियां प्राप्त करने की सबसे शक्तिशाली तक्नीके शामिल हैं. इस पार्ट को विज्ञान भैरव तंत्र या जो ग्यात है उससे परे के विज्ञान के रूप में जाना जाता है. और सबसे चौंकाने वाली बात यह है कि जो कुछ भी लिखा गया है वह सीधे भगवान शिव के मुख से निकला माना जाता है. भगवान शिव हिंदू धर्म में सबसे शक्तिशाली देवताओं में से एक है. उन्हें हमेशा एक शक्तिशाली योगी के रूप में दर्शा आया जाता है, जो अपने ध्यान में सर्वोच आनंद का आनंद लेते हैं. विज्ञान भहरव तंत्र शिव और उनकी संबंदित देवी पारवती के बीच एक समवाद है. देवी पारवती अपने भगवान से उनके वास्तविक स्वरूप के बारे में पूछती है, लेकिन भगवान शिव उन्हें सूखा उत्तर देने के बजाए कुल 112 शक्तिशाली तक्नीकों की व्याख्या करते हैं, जिसके द्वारा वह सीधे उनके वास्तविक स्वरूप को देख सकती हैं, याद रखें, मूल पाठ में केवल तक्नीके शामिल हैं, और यदि सही ढंग से अभ्यास किया जाए तो यह आपको अद्भुत शक्तियां प्रदान कर सकता है,